बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 1.4 का क्वेश्चन नंबर 8 सॉल्व करने जा रहे हैं। इसमें भी हमारे पास एक रेडिकल इक्वेशन है। रेडिकल इक्वेशन को सॉल्व करने का तरीका ये होता है कि इसके दोनों तरफ स्क्वायर लेना पड़ता है हमें। तो हमने यहाँ लिखा है taking square on both sides, ठीक है। इक्वेशन के हमने लेफ़्ट साइड पे भी स्क्वायर ले लिया, राइट साइड पे भी स्क्वायर ले लिया। अब ये स्क्वायर खोलना है हमने, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म का स्क्वायर प्लस सेकंड टर्म का square minus two first and second is equal to two square root से कैंसिल हो जाएगा, इज इक्वल टू ए आ जाएगा। ये टू स्क्वायर रूट से कैंसिल, ये भी टू स्क्वायर रूट से कैंसिल, और बाकी हमारे पास आ जाएगा माइनस टू। इसको ए के स्क्वायर रूट के अंदर भी लिख सकते हैं, ठीक है, जैसे कि लिख दिया गया है। और ये टू स्क्वायर रूट से कैंसिल हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास फोर ए प्लस एक्स बच गया और यहाँ से हमारे पास ए माइनस एक्स आ गया और माइनस टू ये इस तरह से लिख दिया गया, ठीक है, इज इक्वल टू ए। अब देखें कि ये फोर ए और ये ए फाइव ए हो जाएगा और ये प्लस एक्स ये माइनस एक्स और प्लस एक्स आपस में कैंसिल हो गए, ठीक है, और ये दोनों तो आपस में ऐड हो चुके हैं और जो बाकी हमारे पास माइनस टू आ गया। अब फोर ए है उसको ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर ए स्क्वायर, फिर फोर ए को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर ए एक्स, फिर एक्स को ए से मल्टीप्लाई किया तो ए एक्स, और फिर एक्स को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, हाँ सॉरी माइनस एक्स को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus x square equal to a, ठीक है। अब देखें ये four a square as it is आ गया और ये माइनस ए एक्स है, ये प्लस ए एक्स है, तो इनको सिंप्लीफाई किया तो हमारे पास माइनस थ्री ए एक्स बच गया और minus x square is equal to a. अब फाइव ए माइनस टू और ये हमारे पास four a square minus three a x minus x square का square root is equal to a आ चुका है, ठीक है। अब ये ए जो है हमारे पास राइट साइड पे, इसको भी हम लेफ़्ट साइड पे ले आएंगे। तो जब ये इधर से लेफ़्ट से राइट पे आएगा तो इसका साइन चेंज हो जाएगा। फाइव ए में से ए को निकाल देंगे तो बाकी हमारे पास फोर ए बच जाएगा, ठीक है, और बाकी टर्म्स एज it is आ गई। इधर हमारे पास ज़ीरो रह गया, ठीक है। अब देखें ये जो हमारे पास सारी टर्म है माइनस टू Four a square minus three a x minus x square square root, ये सारी की सारी जो टर्म है इसको हम इधर ले आएंगे। ये नेगेटिव टर्म थी तो इधर आकर क्या हो जाएगी, राइट साइड पे आके ये पॉजिटिव हो जाएगी। ठीक हो गया। अब देखें इसके दोनों साइडों पे अब स्क्वायर लेना है, तो यहाँ लिखेंगे again squaring on both sides. ठीक है, इधर भी स्क्वायर ले लिया, इधर भी स्क्वायर ले लिया। फोर ए का स्क्वायर खोल दिया तो सिक्सटीन ए स्क्वायर, और इसका स्क्वायर लेंगे टू का स्क्वायर अलग से ले लिया, फोर आ गया, और इसका स्क्वायर लेंगे तो टू स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, अब देखें sixteen a square as it is आ गया, is equal to four को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन ए स्क्वायर, फोर को माइनस थ्री ए एक्स से मल्टीप्लाई किया तो माइनस ट्वेल्व ए एक्स, और फोर को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखें ये सिक्सटीन ए स्क्वायर, अब सारी जो टर्म्स हैं इन सबको एक ही साइड पे ले गए हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखें सिक्सटीन ए स्क्वायर को हम इस साइड पे ले गए तो ये sixteen a square minus sixteen a square ये तो ज़ीरो रह जाएगा, और ये माइनस फोर एक्स स्क्वायर और माइनस ट्वेल्व ए एक्स। ठीक हो गया। अब इन दोनों में से क्या कॉमन आ गया, माइनस फोर एक्स, तो बाकी हमारे पास बच जाएगा x plus three a equal to zero. ठीक है, अब देखिए इसके बाद नेक्स्ट जो है हमारे पास ये माइनस फोर एक्स को भी ज़ीरो के बराबर लिख लेंगे। ठीक है, और x plus three a equal to zero आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू ज़ीरो, यहाँ से एक्स की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी माइनस थ्री ए। अब देखें कि ये दोनों जो हैं हमारे पास दो रूट्स आए हैं, तो क्या ये दोनों सोल्यूशन सेट हैं? ठीक है, तो उसके लिए हम चेक करेंगे, चेकिंग करेंगे। जो हमारे पास ओरिजिनल इक्वेशन थी वो ये थी। ठीक है, अब इसमें हमने x की जो दो वैल्यूज़ आई हैं दोनों को बारी बारी पुट करके देखना है। ठीक है, जब चेकिंग करते हैं तो लेफ़्ट साइड से जो भी आ, कोई भी टर्म जो है वो लेफ़्ट से राइट की तरफ नहीं जाती, और ना ही इक्वेशन की जो राइट साइड है वहाँ से कोई भी टर्म जो है वो लेफ़्ट साइड पे जाएगी। ठीक है, अब देखें इसमें हमने x की वैल्यू ज़ीरो पुट की, इसको सिंप्लीफाई किया। ठीक है, जहाँ जहाँ x था वहाँ वहाँ हमने x की वैल्यू ज़ीरो पुट कर दी। अब यहाँ देखें फोर ए है, इसका स्क्वायर रूट है, फोर का स्क्वायर रूट लेंगे तो टू बाहर आ जाएगा, और ए का स्क्वायर रूट तो एज it is आ गया, माइनस ए स्क्वायर रूट। यहाँ पे हमने ए स्क्वायर रूट जो है वो कॉमन ले लिया, तो स्क्वायर रूट ए हमारे पास आ गया ये, और यहाँ टू माइनस इसकी जगह पे वन बच जाएगा, इधर स्क्वायर रूट ए है तो ये टू माइनस वन वन होता है, स्क्वायर रूट ए आ जाएगा, और यहाँ पे भी स्क्वायर रूट ए है, तो इसका मतलब है हमारा जो सोल्यूशन सेट है उसका जो x is equal to zero ये हमारे सोल्यूशन सेट का हिस्सा है। ठीक है, और दूसरी वैल्यू को हम चेक करेंगे कि क्या ये भी सोल्यूशन सेट का हिस्सा है या नहीं है। तो जहाँ पर x की x आ रहा था वहाँ पे हमने ओरिजिनल इक्वेशन में उसकी x की वैल्यू पुट कर दी माइनस थ्री ए। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई किया तो हमारे पास लेफ़्ट साइड राइट साइड की इक्वल नहीं आई है। यहाँ पे हमारे पास राइट साइड में स्क्वायर रूट ए है, इधर है हमारे पास माइनस के रूट ए, तो ये साइड्स बराबर नहीं है, इसलिए माइनस थ्री ए जो था, माइनस थ्री ए, ये सोल्यूशन सेट का हिस्सा नहीं है, बल्कि हम इसको एक्सट्रीनियस रूट कहेंगे, ठीक है। वो रूट जो जिसको पुट करें ओरिजिनल इक्वेशन के अंदर और लेफ़्ट साइड का आंसर राइट साइड के बराबर ना आए तो उसको एक्सट्रीनियस रूट्स कहते हैं, ठीक है। और ज़ीरो जो है वो हमारे पास सोल्यूशन सेट होगा, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की, तो ये आप लोगों ने खुद ही करना है, ठीक है। ये भी बिल्कुल इस क्वेश्चन जैसी इसी तरह है। तो आपकी डायरी है कि आपने question number one, question number three, question number eight, question number solve nine जो है इनको रजिस्टर पर सॉल्व करके आपने मुझे चेक करवाने हैं, ठीक है।